नमस्कार दोस्तों, मैं dr. Swapnil sagar jain NIRAMAY HOMEOPATHY के अपने इस यूट्यूब channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपसे बात करने वाला हूं होमियोपैथी की एक बहुत ही खास मेडिसिन के बारे में, और वो खास इसलिए है क्योंकि वो एक बहुत ही खास बीमारी में यूज की जाती है और उस बीमारी का नाम है दोस्तों लिवर कैंसर। होमियोपैथी में ये मेडिसिन लिवर कैंसर के लिए यूज की जाती है। इसके साथ साथ ही हेपेटिक ओरिजिन के जितने भी केसेस होते हैं या फिर वो केसेस जिनमें कि लिवर और गॉल ब्लैडर इन्वॉल्व होते हैं, उन केसेस में इस मेडिसिन का बहुत ही ज़्यादा सक्सेस के साथ यूज़ किया जाता है। और symptoms से मैच करके जब ये मेडिसिन किसी पेशेंट को दी जाती है तो उसको 100% रिजल्ट इस मेडिसिन के मिल जाते हैं। इस मेडिसिन का नाम है दोस्तों cholesterinum. ये मेरे पास cholesterinum 3x में है, आप देख सकते हैं। सामान्यतः होमियोपैथी में 3x पोटेंसी का ही यूज किया जाता है। तो आज मैं इसी मेडिसिन के बारे में आपसे बात करने वाला हूं कि हम होमियोपैथी में किस तरह से इस मेडिसिन को प्रिस्क्राइब कर सकते हैं और किस तरह से जो पेशेंट के सिम्टम होते हैं वो हमें मिलते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया है कि लिवर कैंसर के जितने भी केसेस होते हैं उनमें cholesterinum बहुत ही अच्छा काम करती है। खास तौर से यदि फर्स्ट स्टेज लिवर कैंसर में ही पता चल जाए कि पेशेंट को सिम्टम डेवलप हो रहे हैं कैंसर के और उस कंडीशन में, अ, cholesterinum का यूज करना शुरू कर दिया जाए तो फिर, अ, बहुत ज़्यादा हद तक ये संभावना रहती है कि पेशेंट का जो कैंसर है वो आगे की स्टेजेस तक नहीं पहुंचता है और काफ़ी हद तक मतलब 90% भी उसके cure होने के चांसेस होते हैं। इसके अलावा दोस्तों लेकिन इसमें एक खास बात ये होती है कि ये पेशेंट की, अ, कंडीशन पे भी डिपेंड करता है। कई बार पेशेंट के जो symptoms होते हैं वो बहुत ज़्यादा सिवियर होते हैं तो फिर उसको ठीक होने में थोड़ा सा समय लगता है। लेकिन ओवरऑल लिवर कैंसर के लगभग हर केस में इस मेडिसिन का यानी कि cholesterinum का यूज किया जाता है। इसके अलावा गॉल ब्लैडर स्टोन के केसेस में भी इसका बहुत ही अच्छा एक रोल है दोस्तों। और जिन लोगों को गॉल स्टोन की शिकायत है यानी कि पित्त की पथरी जिसे कहा जाता है या पित्ताशय की थैली की पथरी जिसे कहा जाता है, उस कंडीशन में यदि इस मेडिसिन का यूज किया जाता है तो ये लगभग लगभग एक स्पेसिफिक मेडिसिन है पित्ताशय की पथरी के लिए या गॉल ब्लैडर स्टोन के लिए। और ऐसा इसलिए है क्योंकि ये जो मेडिसिन होती है ये पित्त की पथरी बनने के जो पीछे रीजन है यानी कि cholesterol है, cholesterol से पित्ताशय की पथरी का फॉर्मेशन होता है, तो ये उस cholesterol को ही खत्म करना चालू कर देती है यानी कि उसको घोलना शुरू कर देती है। तो पित्त की पथरी ऐसे नहीं टूटेगी कि वो टूट टूट के निकलेगी। वो जो स्टोन है, मान लीजिए 10 एम एम का स्टोन है तो वो धीरे धीरे घुलने लगेगा, 8 एम एम का, 7 एम एम का, 6 एम एम का, इस तरह धीरे धीरे घुलने लगेगा। वहां से जो cholesterol है वो उसमें से हटता चला जाएगा और धीरे धीरे वो जो पथरी है वो पूरी तरह घुल जाएगी। ये कभी भी पित्त की पथरी को तोड़ेगी नहीं, क्योंकि यदि तोड़ेगी तो फिर संभावना ये रहेगी कि फिर वो बाइल डक्ट में जाके फंस सकती है, तो उससे फिर और ज्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन ये कभी ऐसा नहीं करती है, ये cholesterol को वहां से खत्म करती है, हटाती है, तो उसका जो साइज है वो धीरे-धीरे छोटा होने लगता है। इसके साथ साथ ही जिन लोगों को जॉन्डिस की प्रॉब्लम है, मान लीजिए लिवर में कोई खराबी है जिसके कारण पीलिया डेवलप हो रहा है, या कभी-कभी पित्त की पथरी के कारण भी पीलिया डेवलप हो जाता है, तब उस कंडीशन में भी ये बहुत अच्छा काम करती है cholesterinum. और बहुत सारे ऐसे केसेस होते हैं जो केवल cholesterinum के ही यूज से पूरी तरह से ठीक हो जाते हैं। हालांकि जॉन्डिस के लिए होमियोपैथी में या लिवर की बीमारियों के लिए होमियोपैथी में और भी बहुत सारी दवाइयां आती हैं, जैसे कि चेलिडोनियम मेजस है, कार्डुअस मैराइनस है, कालमेघ है, यानी कि बहुत सारी दवाइयां हैं होमियोपैथी में जो कि लिवर से रिलेटेड बीमारियों के लिए और गॉल ब्लैडर स्टोन के लिए यूज़ की जाती हैं। जैसे अभी कुछ दिनों पहले मैंने एक वीडियो फेल्टोरी का भी बना के डाला था, फेल्टोरी भी एक लगभग लगभग एक स्पेसिफिक मेडिसिन है। उसी तरह से ये cholesterinum भी अपना काम करती है। यदि हम इसके खास सिम्टम की बात करें दोस्तों, तो सबसे खास जो इसका सिम्टम होता है वो ये है कि पेशेंट को लिवर के रीजन में, यानी कि यहाँ जहां हमारा ये लिवर होता है, इस हिस्से में पेशेंट को बहुत ही ज्यादा दर्द होता है और वो जो दर्द होता है वो बर्निंग होती है, यानी कि जलन के जैसा दर्द होता है, बहुत जलन पड़ती है पेशेंट को। बहुत सारे पेशेंट आपने देखे होंगे जब चलते समय अपने इस हिस्से को यहां ऐसे दबा के ऐसे पकड़ के चलते हैं, तब उस कंडीशन में ये एक बहुत स्पेसिफिक सिम्टम है cholesterinum का, और उस समय cholesterinum का यूज बिल्कुल जरूर करना चाहिए। उससे जो पेशेंट का जो दर्द है, जो बर्निंग है, वो पूरी तरह खत्म हो जाती है। इसके अलावा जिन लोगों को गॉल ब्लैडर स्टोन की शिकायत है, यानी कि पित्ताशय की पथरी की शिकायत है, उन लोगों को यदि दर्द लिवर के इस हिस्से से शुरू होके और पीछे स्कैपुला तक जा रहा है, यानी कि कंधे की हड्डी तक जा रहा है, तब उस कंडीशन में बहुत ज़्यादा सक्सेस के साथ इसका यूज़ किया जाता है उस दर्द को खत्म करने के लिए। इसके साथ साथ ही दोस्तों नेट्रम सल्फ भी एक बहुत अच्छी मेडिसिन है जो उस कंडीशन में काम करती है, लेकिन वो पेशेंट के सिम्टम पे ओवरऑल टोटलिटी पे डिपेंड करती है कि उस मेडिसिन का यूज करना है या नहीं करना है। जनरल मेडिसिन के रूप में तो cholesterinum का यूज बिल्कुल शुरू किया ही जा सकता है, लिवर कैंसर के केसेस में भी, गॉल ब्लैडर स्टोन के केसेस में भी। इसके अलावा दोस्तों जिन लोगों को फैटी लिवर की प्रॉब्लम है, यानी कि किसी भी कारण से, चाहे वो अल्कोहलिक फैटी लिवर हो या फिर नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर हो, दोनों ही कंडीशंस में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है, क्योंकि ये लिवर के फंक्शन को ठीक करने में बहुत ही ज्यादा हेल्प करती है। तो जिन लोगों को फैटी लिवर की प्रॉब्लम है वो कार्डुअस मेराइनस और चेलिडोनियम के मदर टिंचर के साथ साथ और आ, कालमेघ के मदर टिंचर के साथ साथ cholesterinum का भी यूज कर सकते हैं। symptoms पे डिपेंड करता है, यदि कार्डुअस से सिम्टम मैच करें तो वो यूज करें, यदि चेलिडोनियम से मैच करें तो वो यूज करें। जनरल मेडिसिन के रूप में तो आप cholesterinum का यूज करना बिल्कुल शुरू कर ही सकते हैं। बहुत अच्छी मेडिसिन है, लिवर और गॉल ब्लैडर की हर कंडीशन में ये आपको हेल्प करेगी।
और जैसा कि मैंने आपको बताया, खास तौर से लिवर कैंसर के केस में और गॉल स्टोन के केस में, यानी कि पित्ताशय की पथरी के केस में, तो ये आपकी बिल्कुल 100% हेल्प करने वाली है। इसके अलावा दोस्तों, जिन लोगों को लिवर की किसी बीमारी के कारण या गॉल ब्लैडर स्टोन के कारण नींद ना आने की शिकायत होती है, यानी कि उनको इंसोम्निया की शिकायत हो जाती है, बहुत सारे ऐसे पेशेंट होते हैं जिनको कि दर्द के कारण नींद नहीं आती है। मैं ऐसी क्लिनिकल प्रैक्टिस में बहुत सारे पेशेंट को देखता हूं जिनमें कि जो आके मुझे बताते हैं कि डॉक्टर साहब पित्ताशय की पथरी उनको है और उनको बहुत ज़्यादा दर्द होता है, रात रात भर करवट बदलते रहते हैं। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि जब वो करवट पे सोते हैं तब उनको ज़्यादा दर्द होने लगता है, क्योंकि cholesterinum का जो खास सिम्टम है वो है कि साइड वाइज सोने पर दर्द में एग्रावेशन होता है और इसके कारण से उनको रात रात भर नींद नहीं आती है। तो इंसोम्निया की या स्लीपलेसनेस की जिसको शिकायत कहते हैं वो वहां पे डेवलप हो जाती है। तब उस कंडीशन में यदि लिवर कैंसर में और गॉल स्टोन में दोनों में इंसोम्निया डेवलप हो रहा है, पेशेंट को नींद नहीं आ रही है, स्लीपलेसनेस डेवलप हो रही है, तब उस कंडीशन में इस मेडिसिन का यूज करना है, cholesterinum का यूज करना है। ये जो खास सिम्टम है ये मैं आपको बता रहा हूं ताकि आप पेशेंट के सिम्टम से मैच करके इस मेडिसिन को स्टार्ट कर सकें। इसके साथ साथ ही दोस्तों, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि ये जॉन्डिस की भी बहुत अच्छी मेडिसिन है, यानी कि किसी भी कारण से यदि व्यक्ति के शरीर में पीलिया डेवलप हो रहा हो तो उस पीलिया को ठीक करने के लिए भी होमियोपैथी की दूसरी दवाओं के साथ साथ cholesterinum का यूज किया जाता है और बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। पेशेंट 100% ठीक हो जाता है। जिनको पीलिया की शिकायत है उनको एलोपैथी ट्रीटमेंट में तो ज्यादा जाने की जरूरत ही नहीं पड़ती है, होमियोपैथी ट्रीटमेंट से पीलिया को पूरी तरह जड़ से खत्म किया जा सकता है। हो सकता है किसी पेशेंट को जल्दी ठीक हो जाए, किसी को थोड़ा सा टाइम लग जाए, लेकिन यह है कि उसका जो पीलिया है वो दवा शुरू करने के 3-4 दिन बाद से ही कम होना शुरू हो जाता है और धीरे-धीरे उसको पूरी तरह रिलीफ मिल जाता है। तो यदि पेशेंट के सिम्टम से कोई और मेडिसिन मैच कर रही है तो उसके साथ साथ cholesterinum 3x का यूज जरूर करना चाहिए। सामान्यतः यदि हम इस मेडिसिन के डोज की बात करते हैं तो हमेशा इसके 3x पोटेंसी का ही यूज किया जाता है। आप देख सकते हैं मेरे पास भी जो ये है वो 3x पोटेंसी ही है और 3x पोटेंसी का ही यूज इसमें ज्यादातर किया जाता है। तो इसकी जो तरीका है खाने का वो ये है कि दो दो टैबलेट दिन में 4 बार इसको यूज करना है, सुबह, दोपहर, शाम और रात, इस तरह से इसको यूज करना शुरू कर देना है। सबसे अच्छा तरीका यही है कि इसको खाने के 10-15 मिनट पहले से 10-15 मिनट बाद तक कुछ ना खाया जाए और दो दो टैबलेट को दिन में 4 बार सीधे जीभ पे रख के चूस लिया जाए। तो ये सबसे अच्छा तरीका है, इस मेडिसिन को आप स्टार्ट कर सकते हैं। और जैसा कि मैं बार-बार आपको बता रहा हूं कि लिवर कैंसर के केस में भी आप इसको यूज कर सकते हैं, गॉल ब्लैडर स्टोन के केस में भी बहुत अच्छे से इसको यूज कर सकते हैं। बाकी दूसरी दवाएं आप केस टेकिंग करा के तो स्टार्ट कर ही सकते हैं, चूंकि होमियोपैथी में केस टेकिंग का बहुत इंपॉर्टेंस है। जनरल मेडिसिन के रूप में आप इस मेडिसिन को स्टार्ट कर सकते हैं और आपको हमेशा ही इससे बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आगे के वीडियोस में मैं आपसे बात करूंगा कुछ नई बीमारियों के बारे में और उनकी होम्योपैथिक दवाओं के बारे में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।